नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो सिक्योरिटी ब्रीच वाला पूरा मामला रहा, इसमें पंजाब सरकार जो कि कांग्रेस शासित राज्य है वो कह रहा है कि यहाँ पे एसपीजी आईबी की गलती है, यानी कि प्रधानमंत्री मोदी जी को जो सेंटर के द्वारा, होम मिनिस्ट्री के द्वारा जो सिक्योरिटी उनको प्रोवाइड करती है, उनकी यहाँ पे गलती रही, ना कि पंजाब पुलिस की। इसके ऊपर ये तर्क दे रहे हैं कि यहाँ पे ये पूरा का पूरा प्लान क्यों चेंज किया गया, क्योंकि प्लान क्या था कि हेलीकॉप्टर से प्रधानमंत्री मोदी जी जाएंगे स्थान पे, लेकिन वो ट्रैवल करते हैं, 2 घंटे का सफर लेते हैं, तो ऐसा क्यों किया गया? और इसी का ये कारण है कि ये जो इन्होंने रास्ता चेंज किया कि वहां पे किसान आंदोलन कर रहे थे, किसान प्रोटेस्ट कर रहे थे और प्रधानमंत्री जी की गाड़ी वहां पे जा टकराई, मतलब वहां रुकी। ये पूरा मामला है। यहाँ पे यहाँ के जो चन्नी जी हैं ये भी ये बात कहते नजर आ रहे हैं। उसके बाद उन्होंने नेक्स्ट डे वो भी गाड़ी से निकलते हैं मीडिया के साथ पूरा, और वहां पे वो ये कहते नजर आते हैं कि देखिए मैं भी तो जा रहा हूं, आप उतरिए, मैं तो देखिए उतरूंगा। तो मोदी जी ड्रामा कर रहे हैं और उनका मजाक बनाते हैं कि ये उनकी जान को खतरा है, ये सब एक झूठ है, प्रपंच है, ये कांग्रेस कह रही है चीख चीख के। लेकिन अब क्या हुआ, ये मामला जा चुका है कोर्ट। क्यों? क्योंकि अभी जो केंद्र सरकार है वो जांच बैठा रही है, शोकॉज नोटिस दे रही है किनको, वहां के पंजाब पुलिस को। और यहां पे जो पंजाब की सरकार है, पंजाब की जो पुलिस है, ये कह रहे हैं कि हमारी गलती नहीं थी। तो ये पूरा एक जो सीन चल रहा है, इसमें Supreme Court अब बैठा है। Supreme Court में इस पे बात हुई, सुनवाई हुई, तो निष्कर्ष ये निकला है कि एक रिटायर्ड जज की पैनल बैठाई जाएगी और वो अब इसमें दोनों पक्षों को सुन के, स्थिति को जान के कि आखिर क्या रहा, कैसे रहा, कहां चूक रही, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी की सिक्योरिटी में लैप्स कोई साधारण बात नहीं है। तो ऐसे में अब ये पूरा एक मामला है कि एक कमेटी बैठेगी, वो इस पे जांच करेगी, क्योंकि यहां पे आरोप प्रत्यारोप का एक सिलसिला चल रहा है। ये तो रही पूरी बात अभी तक का क्या है, लेकिन इसमें आपको समझने वाली चीज ये है कि जब हम ये देखते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी की जो गाड़ी है वो वहां तक पहुंच जाती है, मतलब 100 मीटर की दूरी होती है किसानों से जो प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। अब इसमें दुर्भाग्य ये है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों? आप समझिए कि वहां जो पंजाब पुलिस है, क्योंकि हमेशा जो भी वीवीआईपी जो पूरा काफिला गुजरता है, इनका प्लान ए होता है, प्लान बी होता है। अगर मौसम खराब होने की वजह से हेलीकॉप्टर नहीं लिया जा सकता था तो प्लान बी को पारित किया गया। तो उस प्लान बी के अंतर्गत जो रूट था, अगर उस रूट से गाड़ी गुजर रही है तो उसको खाली क्यों नहीं रखा गया? अब इसको खाली रखने की कहां से चूक आती है? पंजाब पुलिस का काम है कि पूरे एरिया को जहां से जहां तक प्रधानमंत्री मोदी जी की गाड़ी गुजरने वाली है वो खाली रहे। तो ऐसे में नहीं रहता, वहां पे प्रोटेस्टर्स उपलब्ध होते, ये क्लियरली एक नजर आता है कि पंजाब की सरकार ने ये पूरा सुनियोजित कर रखा था कि प्रधानमंत्री जी की गाड़ी यहां से गुजरेगी तो यहां पे किसान जो आंदोलनकारी है वो वहां पे रहेंगे। अब अभी रिसेंटली हमने ये भी बहुत से देखे कि ये किसान आंदोलन की आड़ में खालिस्तान मूवमेंट चल रहा है, किस तरीके से खालिस्तान का एक वीडियो भी जारी हुआ और कहा गया कि 5 तारीख को प्रधानमंत्री मोदी जी का काफिला गुजरेगा तो उसको रोकना है बीच में। और पिछले वर्ष का एक वीडियो भी बहुत तेजी से अभी वायरल हो रहा है जिसमें प्रधानमंत्री जी को इसी तरह पुल पे रोक लेते हैं ये प्रोटेस्टर्स और फिर बाद में उनको मार देते हैं। तो ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच है। इस तरह की अगर हरकत की गई है, इस तरह की मंशा रखी जा रही है, तो यहाँ पे पंजाब सरकार डेफिनेटली लिप्त नजर आती है। और अब इसके ऊपर जांच बैठेगी, Supreme Court की जो स्पेशल जज की टीम रहेगी वो इस पे निष्कर्ष लेगी सभी चीजों को देखते हुए। चलिए, I hope आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि क्या पूरा मसला चल रहा है, क्या पूरा मामला चल रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। जय हिंद।